इन तीन जगहों पर जला दें दीपक देखिए फिर कैसे भर जाएगी आपकी तिजोरी रोगों से भी मिलेगे मुक्ति जैसी आराम प्रयाग रास्ते में आपका एश्टो राहूल स्रवास्तो आप सभी का हमारे इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है अभिनंदन है अगर आप आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं और आपके जीवन में पैसे की कमी ज़ादा है तो ऐसे में आप ज्योतिस के कई उपायों का अपना कर इस समस्या से निजात पा सकते हैं ऐसे में ज्योतिस शास्तर में आर्थिक परशानी से निपटने के लिए कई प्रभावी उपाय के बारे में बताया है जिसको कर आप अपनी आर्थिक तंगी को दूर करने के साथ ही कई और समस्याओं से भी छुड़कारा पा सकते हैं परन्तु सबसे पहले ये निवेदन यदि आप पहली बार हमारे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्स्राइब कर दीजेगा जैसे ऐसे महत्वूर जानकारी आपको बिदा रोग तोक मिलती रहे और जानकारी अगर पसंद आ जाए तो शेर करी दीजेगा मित्रो अगर आपको आर्थिक परशानिया है तो ऐसे में दीपक जलाने का भी विधान है ऐसे में तीन दीपक आपके जीवन में आर्थिक समस्यां को दूर कर सकते हैं भगमान गड़ेश जी को दुरूबा की माला पहनाने के साथ उनके आगे तीन देशी घी का दीपक जलाने से सारी आर्थिक परशानिया दूर हो जाएंगे मन की दरिद्रता को दूर करने के लिए सायंकाल पीपल के तेड के नीचे तिली का या सरसो के तेल का दीपक जलाना चाहिए वहीं घर में सुक शांती के लिए लॉंग के साथ कपूर जलाना बेहद शुब माना गया है इससे नकरात्मंग उर्जा भी दूर होती है चांदी की कटोरी में लॉंग और कपूर को एक साथ रात में सोने के समय जलाया जाए तो घर में धन की कमी नहीं होती अजमाग देखिएगा साथ ही लॉंग के साथ कपूर जलाने से रोगों से भी मुक्ति मिलेगी वहीं हनमान मंदिर में जाकर मंगलवार को आप लॉंग और कपूर ले जाकर जलाएं ऐसा करने से आपकी परशानी कम होगी इसका धुआ आपके घर में सुख शान्ती लाता है घर में कलेश हो तो इसके धुए को पूरे घर में दिखाईए इससे ग्रह कलेश भी कटेगा वही तुलसी के क्यारी में दीपक प्रती सायंकाल को जलाना चाहिए इससे घर में मा लच्वी का निवास होता है मित्रो ऐसे है में तो पुण विषय के जानकारे के लिए आप हमारे लॉंग और शॉट दो दो विडियो देखते रहिए उन्हा धन्यवाद सभी को मेरा जैसी है राम आप घर बैठे टेलीफोन के माध्यम से अपनी कुंडली का विष्लेशन और समस्याओं के निवारण के बारे में विष्य जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कॉल करने के लिए इस नंबर पर संपर करें 9454621446